हो friends कैसी हुआ आप जैमा टैरो में आपका स्वाज़दा जैमा टैरो आपका अपना टैर फ्रेंड जैमा टैरो में जर्नल डिडिंग का आज का टोपिक क्या है जिनको आप बहुत लाइख करते हो बहुत पसंद करते हो आज देखेंगे हम उनकी क्रंट फिलिंग जी हाँ उनक चाइमलेस और क्लेक्टिव है जब भी दिल करें आप देख सकते हो ही शी सेम जेंडर सब के लिए है जितनी रजोनेट करें रख लेना अधर्वाइस आप और किसी रिखिंग के लिए जा सकते हो चलिए शुरू करते हैं देखते हैं कि आज उनकी करणट फिलिंग यह काट क्य अब बहुत तिनों बार यहिंग डाल रहें करणट उच्छर दूचर के यानि कि आप ज्यादा इंतिजार कर रहे हो चलिए शुरू करते हैं पेज ओफ सोट्स लिच भी सेवन ओफ मैंट्स फाइफ फेंटिकल्स सेवन ओफ पेंटिकल्स दडिविल गईज आप ही नहीं उसको मिस कर रहे थे मैं भी आपको बहुत मिस कर रही थी मैंने इतने दिन काई नहीं किया थोड़ा बीजी दी टैन ओफ पेंटिकल्स पेंटिकल्स देट्स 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 देट्स्ट्स देट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट दा चैर्गर्ट दा फूर सजना दिल तोड़ दिया पेना चलिए शुरू करते हैं त्री ओफ सोट से बोटम चलिए देखते हैं जहां आपके रिष्टे के बात कीजिए तो यह है सबसे पहले देखिए आपको मैं सबसे पहले बोटम की तरफ लेके जाती हूं कि ऐस टम उनकी कंडेशन क्या है यह जो आपके रिलेशन था एक रिष्टा था जिसको आप बहुत ज़्यादा आपने सीरियस ले लिया जीने मरने की कसमों वाला तो मैं आपको बताऊं आपका जो रिष्टा था वो कुछ ऐसा था एक होता है मरने जीने की कसमे काने वाला एक होता है अट्रेक्शन किसी को देखे अट्रेक्शन होना फिर चीज़े आगे जानी आँखों में आँखों में बात होनी और फिर जा ऐसा होता है कि पास्ट में किसी ने कुछ ऐसा दुख देखा होता है उसे heal करने के लिए ये रिष्टा जोड़ा जाता है लेकिन रिष्टा आपका जोड़ा इसको ये नहीं कह सकते कि वो आपके person आपको love नहीं करते थे love करते थे लेकिन जितना मुझे लगता अगर आप इस time reading देख रहे हो तो आज आप उनको ज़्यादा miss करते हो लेकिन प्याद इसको भी कहा जाता है ये नहीं है कि ये love नहीं है आपका रिष्टा बहुत अच्छा चाल रहा था लेकिन जो आपके person थे ये देखिए card आए आपके रिष्टे को जो खराब करा किसने आपके person की family में और एक ये इस बंदे का कुछ लोगों के person ऐसे थे समझ गए ना fashionable और और मूरक इंसान जो रिष्टे ऐसे person जो होते हैं दाफूल का काड़ ये बताता है कि ये रिष्टों को serious नहीं लेते आपने इतना serious लिया इन्होंने serious नहीं लिया इन्होंने सोचा जो होता है सही होता है जो होता है इस्वर के यनि कि इनको रिष्टा समभालने की समझ नहीं थी ये अपने दिमाग से इतने चतूर चलाक नहीं थे जितने दिखते थे वैसे ये person creative हो सकते हैं लेकिन रिष्टा समभालने की इनमे नहीं थी दीरे दीरे आपके जो रिष्टे थे उनमें आपका family इनमोर जब आपका रिष्टा आगे बढ़ने लगा तो family का इनमोर ये काड़ और ये काड़ clean of wants का काड़ बताता है कि कोई ऐसी female महला थी जिसने आपके रिष्टे को खराब किया खाली खराब नहीं किया एक होता है walking distance city distance state distance और यहां क्या है emotional distance जो emotional distance होता है वो कैसा होता है मैं आपको बताती है वो ऐसा होता है कि पास-पास भी होते हैं तो एक दर्फ दोनों से पास होके भी अलग होते हैं ये होता है emotional तो यहां जिसने भी खटास डाली उसने ऐसे डाली emotional distance यानि कि अगर मुझे लगता है वो life में आपको कभी देखते होंगे जा उन्होंने सारी आपकी तरफ रास्ते बंद कई होंगे वो सारी blocking खड़ी करी होगी कि आप उनकी life में ना आए family का full involve है आपको अलग करने को आप और आपके person की खुशियां वो नहीं देख सकते नहीं देख सकते हो सकती है female में उनकी mother हो, sister हो baby हो, buah हो कोई भी guidance हो सकती है लेकिन मैं आपको ये बता दूँ ऐसी ये महला है ये महला ऐसी है डरती नहीं है किसी से और इनको भी अपनी चलाने की आदत है उन्होंने आपका खाली रिष्टा नहीं, आप से अलग होने के बाद आपके person को और भी कई तरह की तरफ दुख पहुंचाई है चाए वो finance हो, कुछ भी हो इसलिए आपके person इस time बहुत ज़्यादा परेशान है और ये देखिए, ये three of swords का कार्ट पराता है, कि अगर उन्होंने आपको इस खिती में पहचाई है दिल दुखाई है तो इस time भो भी इस condition में है बहुत दुखी है बहुत उनका मन इस time परेशान है उनको इस चीज़ का realize है कि उन्होंने अगर आपसे चाहे attraction वाला लव किया लेकिन आप इतनी दुखी हो चीज़े बहुत चुपाई जब रिष्टे में थे क्योंकि वो जानते थे कि रिष्टा मैं संभाल नहीं सकता family कभी भी इस रिष्टे को accept नहीं करेगी इसलिए उन्होंने चीज़े बहुत चुपाई आपसे बाते बहुत चुपाई चुपा चुपा के आपको कभी doubt होता था लेकिन आपने ज़्यादा पूछने की नहीं कोशिश करी अगर ये मैरी intuition कहती है कि आपको हर धम डर लगता था कि ज़्यादा पूछ से कहीं रिष्टा मेरा बिगण न जाए अगर ये पास सचो तो please government में जुदे मुत पताना लेकिन मैं एक बात आपको बता दूँ जहां कोई सूरज निकलता है तो end भी होता है अगर डूपता है तो उद्ध्य भी होता है वो एक ऐसा वक्त था आपका जिसमें लोगों ने इन्वोल करके आपके रिष्टे को खराब खरा क्योंकि आपका परसन जो था थोड़ा दिमाग का कमजोर था राए नीती दोड़ाने वाला था और रिष्टे ना समालने की काबलियत थी उनमें समालने की काबलियत नहीं थी लेकि ये जो उन्होंने बाद में आपके परसन को परिशान किया हर चीज से अलग किया हर वो कमिया उनकी फैमिली की थी जो आसपास ने जिन्नोंने इंटर्फेर करके रिष्टा कराब किया था आपके परसन को उनकी आ गई और उनके साथ रहते आप जब उनके साथ है तो उनको इतनी कमी नहीं इनको नहीं पता था कि अलग होने के बाद वो आपको इतना अकेला पन अलॉन फिल करेंगे अब वो आपके बिना बहुत अलॉन पन फिल करते हैं जो चीजे उन्होंने आपके साथ डेट, खसना, केलना, प्यार, मुहबत की बाते उनको सब याद आती है इसलिए उनकी जो thinking जो छोट इस स्तीति के आग आने में अब उन्होंने सोच रखा है कि इस रिष्टे को पूरा ग्रो करेंगे जैनि कि उन्होंने मन ही मन में maintain करना शुरू कर दिया है, maintain में ये भी हो सकता है कि किसी से advise lane शुरू कर दिया है और वो आपके साथ एक बरा बुरा परिवार जैनि कि आपको अपनी family और आपको बरबर का स्थान दे के एक इज़दा जिंदगी आपके साथ बताना चाहते हैं और जहां कि मैंने आपको कहा maintain करनी है रिष्टे को और action लेना चाहते हैं आपकी तरफ और एक ऐसा परिवार चाहते हैं जो आप भी शायद चाहते हो कि उनकी family accept हो करें और आप उनके साथ आगे चीज़ों को लेके जाएं तो guys इस time आपके person की condition जो है बहुत खराब है उनके स्तिति ऐसी है corona जैसी समझ गए न आप दुखी मत हुया करिए क्योंकि दुखी रहने से positive बने होगे तो ये card और भी अच्छे आएंगे आपके person की healing होगी ये चीज़े action लेना चाहते हैं आपको family के साथ accept करना चाहते हैं आप लोगों का emotional distance था जो अब कम हो चुका है तो पूरा तो तबी बिलको खतम तब होगा जब आप आसपास होगे सामने होगे समझे न अच्छे से हैं तो मैं आपको बताऊं ये है bottom deck अब हम देखेंगे ये चीज़े जल्दी होंगी इस year क्या ये चीज़े इस year होंगी जा अगले year होंगी जा ये चीज़े divine डिवाइन बताइए क्या ये चीज़े कैसे जल्दी हो मेरे गाइड वियोर को advice दीजिए ये कार्ड निकलने के बाद आपको फूदी हर वक्त मैं शायद चलो आप भूल गयोंगे हर वक्ती डालती हूँ advice card ये advice card मैं सबसे पहले बताऊं आपको इसलिए डालती हूँ ये आप लोग बहुत hopeless होते हो कई बर comment books में ऐसा ऐसा कुछ क्या देते हो कि मुरी नेंद भी खराब हो जाती है मुझे tension लग जाती है आपके आपका person आपकी life में आ जाए जिन लोगों का separation चल रहा है ये उनका card आया तो मैं आपको बता दूँ आपको करनी होगी अपने healing अगर बाहर से करवा सकते हो तो ठीक है अदर्वाइक कोई problem नहीं अभी आप इतने अपने आपको कुद positive बनाएए अपने आपको busy रखिए और heal कीजिए और वो सपने देखिए जो सपने आप मन में सजाते हो और positive कैसे बनोगे आपके सपने कैसे साच होगे एक मैं अपने हमेशा यही सोचना है कि आपका partner आपके साथ है आपकी शादी हो रही है जो भी आप मन में theme है आपने thought वही लेके एक प्यारी से smile के साथ इनको amazing करना है और जो यह रिष्टा आपका खराब होया है यह चीज़े हुई है यह चीज़े हुई है आपने जो खराब उन चीज़ों को आपने avoid करना है जब positive बनोगे तो क्या होगा रिस्ते में positivity अपने आप आएगी कहते हैं ना बोया पेड बभूल का तो आम कहां से पाएं तो यह मैं इस reading में आपको यह ही कहूंगी अगर positive सोचोगे तो positive होगा negativity अगर सोचते हो तो सामने वाले के उपर भी negativity होती है वो भी हरतम रोता है और उनका दिमाग में चलता कि जिस्ता आगे कैसे लेगे जाना है तो guys आपके लिए एक सबसे बड़ी advice है कि आप अपने आपको balance रखें balance करने की कोशिश करें positive बने अपने आपको busy रखें अच्छे अच्छा सोचिए तांकि उनके पास आपक आपकी खुशियां जो है life में ऐसे आपकी जिंद्गी हरी बरी एक family के साथ क्योंकि खाली परसन से life निकलती है लेकिन यहाँ family हो वहाँ मजा ही लाग जा है तो यह थी मेरी आज की रिडिंग जो मैंने डाली आज 13-14 दिन के बाद अगर आपको पसंद आई हो तो please कीजिए आपके लाइक शेयर कमेंट और साथ में कीजिएगा मेरे इस चैनल को सस्क्राइब साथ में दबाईएगा बैल आइकन तक ही नेक्स्ट रिडिंग जब भी अप्लोड को नोटिफेशन पर चाट के फोन तक आज तक के लिए इतना ही मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गोर्ड ब्लेस यू और जया माता दी खुश रहना पोजिटिव बनना और अच्छे अच्छे कमेंट करना